इधर कर्मचारी अधिकारी फेडरेशन ने आज मुख्य सचिव अमिताभ जैन से भी मुलाकात की है। एक घंटे तक संघ के पदाधिकारी और मुख्य सचिव की चर्चा चली। संघ ने बीच का रास्ता निकालने के लिए कई सुझाव भी दिए। अगली बैठक में कोई रास्ता निकलने की कर्मचारी फेडरेशन को उम्मीद है। पिछले आठ दिनों से बेमियादी हड़ताल पर कर्मचारी अधिकारी हैं और लगातार डीए और एचआरए बढ़ाने की मांग कर रहे हैं।
सूत्री मांग को लेकर पिछले आठ दिनों से हड़ताल पर बैठे अधिकारी कर्मचारी फेडरेशन के सदस्यों ने आज मुख्य सचिव से मुलाकात करी है और मुख्य सचिव से मुलाकात कर अपनी मांगों के बारे में चर्चा करी है। हमारे साथ इस वक्त फेडरेशन के अध्यक्ष हैं कमल जी, उनसे हम बात करते हैं। आज आपने मुलाकात करी है, क्या कुछ चर्चा हुई है और क्या लगता है आपको आगे लेकर?
देखिए, अभी जो लगातार आठ दिन से जो आंदोलन चल रहा है उसके संबंध में जो आम जनता को जो असुविधा हो रही है उसके संबंध में हम लोगों ने भी कहा, मुख्य सचिव ने भी इसे स्वीकार किया और इसे देखते हुए एक बीच का रास्ता हमने निकालने के लिए हमने सुझाव दिया है। यह प्रथम दौर की चर्चा हुई है और आगे जो है संभावना तो है और चर्चा होगी और अंतिम समाधान तो मुख्यमंत्री को ही निकालना है।
बीच का रास्ता की आपने बात करी, क्या कुछ आप लोगों के द्वारा रखा गया है, किस तरीके से बीच का रास्ता निकलेगा?
जो सुझाव हमने दिया है, काफ़ी सकारात्मक सुझाव हमने दिया है और मुझे लग रहा है कि उस सुझाव से जो है निश्चित रूप से कुछ न कुछ समाधान निकलेगा।
चौंतीस परसेंट में आप लोग अड़िग हैं, चौंतीस परसेंट से नीचे नहीं मानेंगे, छः परसेंट सरकार ने बढ़ाया है, तो क्या लगता है चौंतीस परसेंट होगा?
नहीं, अडिग वाली कोई बात नहीं है। हमेशा क्या होता है, अब निश्चित रूप से हम 12 प्रतिशत महंगाई भत्ता हम चाहेंगे केंद्र के समान मिले, प्रदेश के कर्मचारियों को एचआरए भी मिले, लेकिन जब चर्चा जब करते हैं, सरकार से संवाद करते हैं, तो दोनों तरफ से अपने अपनी बात को रखते हैं, एक अच्छा निर्णय सामने आता है। वैसा निर्णय अच्छा निर्णय है, ऐसा हम लोग प्रयास कर रहे हैं।
तो लग रहा है आपको कुछ सफल रहेगा प्रथम दौर के जो बैठक हुई है उसके बाद?
हाँ, निश्चित रूप से मुझे लग रहा है कुछ न कुछ जो है रास्ता निश्चित रूप से निकलने वाला है।
तो देखिए, पहले चरण की बैठक हुई है और कर्मचारी अधिकारी फेडरेशन के जो सदस्य हैं उन्हें पूर्ण विश्वास है कि कोई अच्छा रास्ता निकलेगा जिससे आम लोगों को जो दिक्कतें हो रही हैं वो दूर हो और वापस जो अधिकारी कर्मचारी हैं वो अपने काम पर लौटे। कैमरामैन अखिलेश के साथ गौरव शुक्ला, बंसल न्यूज़, रायपुर।